जय भवानी exam junction tak study YouTube channel पर सभी का स्वागत है। सुबह की वीडियो में जो बताया गया था B.ED वर्सेस BTC की सुनवाई, वो सुनवाई आज की डेट की पूरी अगली डेट जो है लगा दी गई। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से जो नौकरी कर रहे हैं यानी कि अध्यापक, उनके लिए क्या दिक्कत है इसकी भी चर्चा होगी, दिक्कत है कि नहीं ये भी बात की जाएगी, जैसा कि पहले की वीडियो में भी बताया गया था। और आज की सुनवाई पूरी होने के बाद अगली डेट कब तक की लगी और साथ ही साथ B.ED वालों के लिए जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी अगली डेट, तो पूरी खबर देखते हैं। चैनल पर पहले विजिट करें तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। इस प्रकार के ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए आप देख रहे हैं exam junction tak study YouTube channel. आज की डेट में जो है B.ED वर्सेस BTC की जो सुनवाई थी, इसको लेकर के सबके मन में संशय ये बना हुआ कि B.ED वाले जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में गजट जो 2018 में आया तो उसके अनुसार जो नौकरी कर रहे हैं उनकी नौकरी पे जैसा निर्णय होगा उसी तरह से प्रभाव पड़ेगा। ये लाजमी है कि सुप्रीम कोर्ट का जो भी निर्णय होगा कोर्ट का, उसी के अनुसार जो है प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, तो इसको लेकर के मन में संशय है। लेकिन आपको पहले ही बताया गया था कि जब भी कोई दो साल से ढाई साल से किसी चीज़ पोस्ट पर कार्यरत है और कोई गजट सरकार के द्वारा किया गया था, तो न्यायालय प्रक्रिया में थोड़ा सा मर्सी डिसीजंस भी होते हैं और उनको जो है बाहर करने का रास्ता बहुत ही कम चांसेज रहता है। तो मन में ये भ्रम मत रखिए कि बाहर होंगे सबसे पहले। बाकी की ये चीज़ें स्पष्ट है कि B.ED को लेकर के जो है अभी आर्डर अपलोड नहीं हुआ है, इसलिए आर्डर में क्या मेंशन उसकी डिटेल में बाद में बताया जाएगा। अभी फिलहाल ये जान लीजिए कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर के जो अभी ऐसा कुछ भी नहीं है, उनको बाहर अंदर किया जा रहा है, इसलिए मन में संशय मत रखें बिल्कुल भी। और आज की सुनवाई के तौर पे जो है एक अगली डेट लगा दी गई और अगली डेट जो है वो अप्रैल की पहली तारीख को सुनवाई इसके संदर्भ में फिर होगी B.ED वर्सेस BTC का। और ये मान के चलिए कि जो अगली डेट है उस डेट में फाइनल तौर पे ये मालूम हो जाएगा B.ED प्राथमिक शिक्षक भर्ती में रहेगा कि नहीं रहेगा। उसे रहने की संभावनाएं जो हैं बहुत कम है। फिलहाल पूरी सुनवाई हो जाएगी, उसके बाद जो है 2018 के गजट के अनुसार जो B.ED अभ्यर्थी नियुक्ति पत्र जिनको मिल चुका है, यानी जो नौकरी कर रहे हैं, उनके भी संदर्भ में स्पष्ट हो जाएगा। लेकिन फिलहाल जो अभी की स्थिति से स्पष्ट है कि किसी प्रकार का जो है उन्हें दिक्कत नहीं होगी, ऐसा जो है अनुमान लगाया जा सकता है। बाकी के थोड़ा सा आर्डर आने के बाद जो डिटेल में उसमें भी स्पष्ट हो जाएगा तो उसकी भी चर्चा कर ली जाएगी। इसलिए चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब किए रहें। जैसे भी कोई लेटेस्ट अपडेट होगी वो आपको सबसे पहले दे दिया जाएगा exam junction tak study YouTube channel के प्लेटफॉर्म पर। यही वजह है कि कहीं ना कहीं जो है उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती देखने को अभी हाल फिलहाल में नहीं मिल रही है। तो इंतजार करिए, अच्छी न्यूज आएगी, उसकी भी अपडेट आपको दे दी जाएगी। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे करते हैं समाप्त।